नमस्कार दोस्तों, study iq पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो I am sure आपने सुना होगा, कुछ ही दिन पहले की बात है, इसरो ने एक बहुत ही लैंडमार्क लॉन्चिंग करी थी जिसमें कि 18 सैटेलाइट्स को लॉन्च किया गया था, जिसमें कि इसरो ने ब्राज़ील की सैटेलाइट, ब्राज़ील की पहली सैटेलाइट इनफैक्ट अमेजोनिया 1 को भी लॉन्च किया था। सो, यहाँ पर जो 18 सैटेलाइट्स थी उसमें असल में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही विशेष सैटेलाइट थी जिसका नाम है sindhu netra. ये सैटेलाइट असल में डीआरडीओ के वैज्ञानिकों के द्वारा बनाई गई है और इस सैटेलाइट को भी सक्सेसफुली इसरो ने ऑर्बिट में प्लेस कर दिया है। इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगा कि what is the speciality behind this satellite, DRDO के द्वारा ये जो बनाई गई है इसका मेन पर्पस क्या है, क्या इसका मुख्य पर्पस है, एंड ऑल्सो हम आपके साथ इस वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, that is the topic of defence space research. तो ये एक ऐसा टॉपिक है, ये एक ऐसा सेक्टर है जिसमें कि आप समझ सकते हैं इंडियन गवर्नमेंट रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रही है, इंडियन गवर्नमेंट रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स कर रही है। इसके बारे में आपको कुछ मैं थोड़े बहुत फैक्ट्स शेयर करने की कोशिश करूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। studyIQ ऐप को यदि आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो इसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं from the Google Play Store. और ऐप पे आपकी यूपीएससी Prelims की तैयारी को आसान करने के लिए हमने लॉन्च किया है एक कोर्स जिसका नाम है पास्ट Prelims डिस्कशन कोर्स। जो लोग अपना पहला अटेम्प्ट दे रहे हैं सन 2021 में और जून में अपीयर होने वाले हैं तो इस कोर्स को डेफिनेटली परचेस करें। It can be a game changer for you और ये कोर्स आपके लिए किसी भी Test Series से ज़्यादा बेहतर है, तो इस कोर्स को परचेज डेफिनेटली कीजिएगा, राइट। सो, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं फरवरी 28 को ये हुआ था, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण लॉन्च। इसको एक माइलस्टोन कहा जा रहा था क्योंकि सबसे पहली बात तो कोविड के बाद वैसे ही बहुत सारे लॉन्चेस डिले हुए थे, तो ये वाला लॉन्च भी असल में एक डिलेड लॉन्च था, लेकिन फाइनली इसको जब लॉन्च किया तो सक्सेसफुली हम लॉन्च कर पाए थे। तो ये वाला जो लॉन्च हुआ था इसमें आपको बताना चाहूँगा, सबसे पहले तो अमेजोनिया 1 को लॉन्च करवाया गया था जो कि ब्राज़ील की पहली सैटेलाइट है, और साथ में 18 को पैसेंजर सैटेलाइट्स को भी लॉन्च करवाया गया था फ्रॉम the Sriharikota base. और ये भी इसमें आपको बताना चाहूँगा, ये पहला लॉन्च था बाय एन एस आई एल। ये एन एस आई एल क्या चीज़ है, इसकी फुल फॉर्म आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। I am expecting a question on N S I L this year, if not in UPSC कहीं ना कहीं डेफिनेटली पूछा जाएगा ही, ठीक है। इसी पूरे के पूरे 18 सैटेलाइट्स के लॉन्च में इस पर्टिकुलर सैटेलाइट को भी लॉन्च किया गया था जिसका नाम है sindhu netra. ये बेसिकली बनाई गई है डीआरडीओ के वैज्ञानिकों के द्वारा एंड इसका मेन पर्पस है to monitor the activities of military and merchant navy ships in the Indian Ocean region, की जो हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट Indian Ocean region है जो आजकल पिछले लगभग एक साल से बहुत सुर्खियों में चल रहा है इंडो पैसिफिक की अहमियत के बढ़ते हुए, वहाँ पर जो भी गतिविधियाँ सेनाओं की होती हैं, जो भी गतिविधियाँ मर्चेंट नेवी की होती हैं, उन गतिविधियों के ऊपर निगरानी रखने के लिए ये वाली सैटेलाइट को खास रूप से तैयार किया गया है, ठीक है।
आप यहाँ पे देख सकते हैं New Indian Express, ISRO launches DRDO satellite Sindhu Netra to monitor activities in the Indian Ocean. एक और चीज़ यहाँ बताना चाहूँगा, मैंने बहुत ही खास रूप से न्यू इंडियन एक्सप्रेस की इस पर्टिकुलर हेडलाइन को उठाया है बिकॉज मैं आपसे ये भी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, प्लीज़ अच्छे न्यूज़पेपर्स को फॉलो करिए अपनी यूपीएससी की तैयारी के लिए। New Indian Express is one of those newspapers जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से खबरों की कवरेज करता है और ऐसी चीज़ों स्पेशली साइंस एंड टेक और एनवायरनमेंट के लिए अगर कोई एक न्यूज़पेपर मैं आपको रेफर करना चाहूँगा that will be New Indian Express. ठीक है, ऑब्वियसली द हिंदू एक्सप्रेस काफ़ी अच्छे अखबार हैं, लेकिन न्यू इंडियन एक्सप्रेस भी आप अपनी जो है लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। Only for science and tech and environment, ज़्यादा आपको इसके ऊपर और ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। खैर, coming to the Sindhu Netra satellite, तो ये जो सैटेलाइट है इसको असल में डीआरडीओ के जो युवा वैज्ञानिक हैं उनके द्वारा बनाया गया है and it is capable of automatically identifying the warships and merchant ships operating in the IOR। इसका जो काम करने का दायरा होगा, ऐसा नहीं कि ये केवल भारत के नीचे का जो आईओआर है वहीं पे काम करेगा। ये आप देख सकते हैं आसपास के जो स्पेसिफिक एरियाज हैं which include South China Sea, which include the Gulf of Aden, या फिर जो अफ्रीकन कोस्ट है वहाँ पर भी शिप्स के ऊपर निगरानी रख पाएगी सैटेलाइट। और ये आपको मालूम होगा जो अफ्रीकन कोस्ट का ये वाला एरिया है, right, this is infamous, notoriously infamous for the presence of pirate ships. ये वाला जो एरिया है गल्फ ऑफ एडन, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से आता है तेल का शिपमेंट जो कि किसी भी कंट्री के लिए सबसे ज़्यादा स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट शिपमेंट्स होता है। और जो साउथ चाइना सी है ये तो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट है बिकॉज ऑफ वेरियस रीजंस जिनका मैं यहाँ पे नाम नहीं लूँगा। तो आप समझ सकते हैं कि इस सैटेलाइट का जो दायरा है वो केवल और केवल यहाँ पर नहीं है, वो इतना बड़ा दायरा लेके सैटेलाइट चल रही है जिसका फ़ायदा अब भारत की सेना को होने वाला है, भारत की स्पेस एजेंसीज को होने वाला है। ठीक है, ये जो सैटेलाइट है ये एक पहला कदम है। हमारी जो डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं, हमारे जो डिफेंस एजेंसीज हैं, उन्होंने क्लियरली बोल दिया है कि भारत को अब अलग-अलग पर्पसेस के लिए सैटेलाइट्स को लॉन्च करना होगा। तो उन्होंने ये कहा है कि हमें डिफेंस के पर्पस के लिए, यानी कि रक्षा के पर्पस को फुलफिल करने के लिए हमें कुल मिला के चार से छः ऐसी सैटेलाइट्स को लॉन्च करना होगा जो कि केवल एक्सक्लूसिवली यही काम करेंगी। तो उस सीरीज़ में ये माना जा रहा है कि पहली satellite is going to be the Sindhu Netra, और ये सैटेलाइट आगे जाके हमारी सर्वेलेंस कैपेबिलिटीज़ को और भी एनहांस करेगी, केवल और केवल समुद्र में ही नहीं बल्कि हमारे जितने और बॉर्डर एरियाज हैं, which include the border areas with Ladakh, border areas with Pakistan, ठीक है, तो सभी के सभी बॉर्डर एरियाज के ऊपर भी ये अच्छे से निगरानी रखने में हमारी हेल्प कर पाएगी। ऐसा मान लीजिए जैसे हमने नाविक को इंस्टॉल किया था, रिमेंबर I R N S S, जिसमें हमने अपने नेविगेशन सिस्टम में सेवन सैटेलाइट्स को लॉन्च किया था, वैसे ही हम अपने डिफेंस के क्षेत्र में भी अब खास करके चार से छः सैटेलाइट्स को लॉन्च करने वाले हैं। तो उसी पर्टिकुलर आप ऐसा मान लीजिए एक कलेक्टिव का हिस्सा है Sindhu Netra. Now जाने से पहले मैं आपके साथ कुछ और इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा, ठीक है। देखिए, डिफेंस स्पेस एक ऐसा सेक्टर है जो कि अभी तक भारत में काफ़ी ज़्यादा अनएक्सप्लोर्ड है, अनटैप्ड है। हमने डिफेंस के बारे में बहुत कुछ सुना है, हमने स्पेस के बारे में बहुत सुना है, लेकिन आप इमेजिन कीजिए कि मैं दोनों सेक्टर्स को जोड़ दे रहा हूँ। इस केस में भारत क्या कर रहा है? तो असल में 2019 की बात है, to be very precise November 2019 की बात है, केंद्रीय सरकार के द्वारा एक अप्रूवल दे दिया गया था कि हम डिफेंस स्पेस एजेंसी बनाने वाले हैं। अब ये डिफेंस स्पेस एजेंसी क्या है? ये बेसिकली एक ट्राई सर्विस एजेंसी है जिसमें कि इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के ही लोग काम करते हैं। तो it draws personnel from all three branches of the armed forces. इसका जो मुख्यालय है ये बेंगलुरु में लोकेटेड है और इसका मेन काम क्या होगा? ये बेसिकली जितना भी हमारा स्पेस वॉरफेयर होगा और जो आने वाले समय में माना जा रहा है, राइट, तो धीरे धीरे हमने कन्वेंशनल वॉरफेयर से हम चले गए साइबर वॉरफेयर की तरफ। अब साइबर वॉरफेयर से माना जा रहा है कि हम स्पेस वॉरफेयर के अंदर एंटर करने वाले हैं। तो जो भी हमारा स्पेस वॉरफेयर होगा उसको ऑपरेट करने का पूरा का पूरा दारोमदार अब बिठाया जाएगा डिफेंस स्पेस एजेंसी के ऊपर। तो हमारी जो आर्म्ड फोर्सेज हैं, भारत की जो आर्म्ड फोर्सेज हैं, ये अब यूनिवर्स में भी काम करेंगी और ये किसके माध्यम से कर पाएंगी? डिफेंस स्पेस एजेंसी के माध्यम से। और जितने भी हमारे सैटेलाइट इंटेलिजेंस के जो एसेट्स हैं उनकी रक्षा करना, उनका संरक्षण करना, ये सारा का सारा दारोमदार भी डिफेंस स्पेस एजेंसी के ऊपर ही आएगा। अभी ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा ऐसा मान लीजिए एक बिगिनिंग स्टेज में है, अभी अच्छे से डेवलप नहीं हुई है। जैसे ही डेवलप होगी वैसे वैसे और चीज़ें बढ़ेंगी और ये एजेंसी फैलती जाएगी। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज, और ये भी जो है इंडिया के द्वारा, इंडिया के कैबिनेट के द्वारा, हमारे, अ, सरकारी कैबिनेट ने इसको जुलाई 2019 में अप्रूवल दे दिया था कि हम एक डिफेंस स्पेस रिसर्च एजेंसी को भी क्रिएट करने वाले हैं सो that हम अपने स्पेस एसेट्स को प्रोटेक्ट कर सकें। नाउ देखिए, दोनों चीज़ें काफ़ी हद तक सिमिलर हैं, लेकिन फिर भी दोनों चीज़ें अलग-अलग हैं। डिफेंस स्पेस एजेंसी जो है इसमें बेसिकली लोग काम करेंगे केवल और केवल आर्मी के या फिर इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के, नेवी के, एयरफोर्स के वगैरह वगैरह। लेकिन जो हमारी डिफेंस स्पेस रिसर्च एजेंसी है, this is going to be like a civil agency, जैसा कि हमारा इसरो है, आईएसआरओ है, वैसे ही डीएसआरओ या फिर डीएसआरए है, जो कि हमारे स्पेस एसेट्स को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेगी। इसको भी क्लियरेंस दे दी गई है और इसका मेन काम क्या होगा कि ये आगे जाके आर एंड डी के तरीके से ही सपोर्ट करने वाली है to the defence space agency. तो ये दो एजेंसीज हैं, दो चीज़ें हैं जो कि इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा ऑलमोस्ट क्लियर कर दी गई हैं और ये आगे जाके हमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं in order to strengthen our capabilities in the space warfare, in the defence space warfare. Exactly क्या होगा वो ऑब्वियसली देखना बाकी है, बट एक चीज़ तो क्लियर है कि अब हमने पहला कदम ले लिया है, that is the launching of the Sindhu Netra satellite by ISRO. इसी नोट पे आपसे लेता हूँ विदा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.